Hello students, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ बेटा सभी अच्छे होंगे और अपना ख्याल भी रख रहे होंगे। तो बेटा आज हम करने जा रहे हैं अपनी वर्कशीट नंबर टेन, ठीक है? इंग्लिश सब्जेक्ट की है बेटा, सेवन्थ क्लास के बच्चों के लिए अट्ठाईस तारीख की है, जिसमें आज हम पढ़ेंगे नाउन, ठीक है? तो चलिए स्टार्ट करते हैं बेटा। नाउन होता क्या है? दो तरीके का होता है, सिंगुलर नाउन और प्लूरल नाउन्स, ठीक है? तो सिंगुलर नाउन कौन से होते हैं? A singular noun names one person और प्लेस और थिंग, ठीक है? तो मतलब सिंगुलर नाउन क्या होता है? सिर्फ एक की बात हो रही हो जहाँ पर, ठीक है? ये तो आपको पता ही होगी, जैसे कि one cat meowed all night, यानी कि एक बिल्ली सारी रात क्या करती रही? मियाऊ मियाऊ करती रही, ठीक है? अब प्लूरल में बोलेंगे इसी को तो कैसे बोलेंगे? A plural noun names more than one person, ठीक है? मतलब कि हम जब एक से ज़्यादा की बात कर रहे हो, एक से ज़्यादा पर्सन की, प्लेस की या थिंग की बात कर रहे हो, जैसे कि यहाँ पर थ्री कैट्स यानी कि तीन बिल्लियों की बात हो रही है बेटा, ठीक है? तीन बिल्लियाँ क्या कर रही हैं? म्याऊँ कर रही हैं सारी रात, ओके? तो तीन बिल्लियाँ कर रही हैं तो ये प्लूरल हो गया, यहाँ पर सिर्फ एक ही बात कर रही थी, तो इनको बोलते हैं सिंगुलर और प्लूरल नाउन। अब ये क्या होता है बेटा? Usually nouns nouns are made plural by add S, ठीक है? हम प्लूरल कैसे बनाते देखो बेटा, यहाँ पर क्या था? कैट, यहाँ पर क्या कर दिया? कैट्स, यानी कि एस ऐड कर दिया, ठीक है? तो जब हम एड एस ऐड कर देते हैं किसी भी एक सिंगुलर नाउन के अंदर तो वो क्या बन जाता है? प्लूरल बन जाता है, ठीक है? एग्जाम्पल के लिए बेटा आपको यहाँ पर दिया है फाइव टेबल्स, ठीक है? अगर आप टेबल लिखते तो सिंगल होती, अब आपने फाइव लगा दिया तो मतलब एक से ज़्यादा है तो आप क्या लिखोगे? टेबल्स करोगे इसको, ठीक है? तो एस लगा दिया आपने यहाँ पर। इसी तरीके से as shown above add an S to make the plural form of each noun. तो ये नाउन दिए हैं बेटा, इनके पीछे आपको एस लगाना है और क्या बना देना है? प्लूरल बना देना है सिंगुलर नाउन को, ठीक है? तो स्पून है तो बेटा यहाँ पर क्या आएगा? स्पून्स, ठीक है? यहाँ पे फ़ोन है तो क्या हो जाएगा? फ़ोन्स, एस लगा देना है। जेब्रा में क्या हो जाएगा? जेब्रास, ओके? डॉग में क्या हो जाएगा? डॉग्स। टीचर में क्या आएगा बेटा? टीचर्स। ये पूरा लिखो और पीछे ऐसे लगा दो, ओके? <coughs> अब सेम टू सेम बेटा इधर भी करना है, जो सिक्स नंबर का फ्रेंड्स में क्या करोगे? पूरा फ्रेंड लिख दिया और उसके पीछे ऐसे लगा दिया। हैट लिखोगे बेटा सेम टू सेम ऐसे लगा दोगे। लैंप है, लैंप को यहाँ पर ऐसे ही लिखना है, फिर उसके पीछे ऐसे लगा दोगे। स्टोर भी लिखोगे ऐसे ही और उसके पीछे ऐसे लगा दोगे। प्लांट्स में भी क्या करोगे? इसी तरीके से ऐसे लगा दोगे, तो ये आपका बन जाएगा, ठीक है? ये हो गए आपके सारे प्लूरल फॉर्म और ये थी सिंगुलर, ओके? यहाँ पे प्लांट का मतलब क्या हुआ बेटा? पौधा, और प्लांट्स का मतलब हुआ पौधे, एक से ज़्यादा, ओके? अब नेक्स्ट देखो बेटा यहाँ पर क्या है, read the following and repeat twice. आपको क्या करना है, इनको फॉलो करना है और रिपीट करना है ताकि आपको याद रहे। जैसे कि वन कार, अब हम वन की जगह क्या बोलेंगे? टू कार्स, एस लगा देंगे, ठीक है? तो हम क्या करेंगे, इनको बोलते हैं रेगुलर नाउन्स, ओके? इनमें डॉग है, वन डॉग, two dogs, one book two books, one house two houses, one apple two apples. Okay, अब बेटा यहाँ पर एक बात ध्यान देने योग्य है, ends in S, C H, S H, X और जेड। अगर कोई वर्ड किससे एंड हो रहा है बेटा, एस से, सी एच से, इन सबसे। जैसे कि बेटा देखो बस, इसमें एस आ रहा है, मैच के अंदर सी एच आ रहा है लास्ट वर्ड, और डिश के अंदर एस एच आ रहा है ये वाला, ठीक है, और बॉक्स के अंदर एक्स आ रहा है, क्विज के अंदर जेड आ रहा है, ठीक है। तो अगर इस तरीके से लास्ट में ये वर्ड्स आए तो हम क्या लिखेंगे, उनके पीछे ई एस लगाएंगे। ओके, <coughs> सॉरी बेटा थोड़ा गला ख़राब है मेरा। तो यहाँ पर क्या हो गया, बसीज हो गया, ये मैचेस हो गया, ये डिशीज हो गया, और ये बॉक्सेज हो गया, और ये क्विजीज हो गया। ओके, इस तरीके से आपको करना है। अब नेक्स्ट क्या है बेटा, एंड्स इन एफ और एफ ई। अगर किसी वर्ड्स के पीछे एफ आ रहा है या एफ ई आ रहा है, जैसे कि बेटा यहाँ पर लीफ एफ आ रहा है, वोल्फ एफ आ रहा है, लाइफ में एफ ई आ रहा है, ठीक है, और नाइफ के अंदर क्या आ रहा है, एफ ई, तो इसमें क्या लगाएंगे, वी ई एस, ठीक है। तो ये क्या आ गया, वी ई एस आ गया, इन सब के पीछे वी ई एस लगा देंगे हम। ओके, लेकिन यहाँ पर एक एक्सेप्शन भी दिया है आपको, रूफ जो होता है वहाँ पे एफ है, लेकिन हम रूफ में क्या करते हैं बेटा, वी ई एस नहीं लगाते, इसमें क्या करते हैं, ये आपको याद करना पड़ेगा, खाली एस लगाते हैं। ऐसे ही क्लिफ में क्लिफ्स लगाते हैं, ठीक है। अब बेटा देखो सिमिलर इसी तरीके से हम यहाँ पे देखेंगे, यहाँ क्या लिखा है, एंड्स इन वोवल। अगर कोई वर्ड या कोई मतलब क्या होता है बेटा, वोवल से एंड होता है, ठीक है, मतलब कि एंड्स इन वोवल प्लस में वाई हो, जैसे कि देखो डे है, अब यहाँ पर देखो ये ए है और इसके बाद क्या है, वाई है, ठीक है। यहाँ पर क्या हो गया, ये एंड हो रहा है डी डी ए, ये वोवल हो गया, प्लस में इसके वाई है, तो इसमें क्या लगाएंगे हम, एस लगाते थे, ठीक है। ये बना दिया हमने डेज। ऐसे यहाँ पर की, की में देखो ये वोवल है, प्लस में क्या है इसके साथ वाई, तभी तो की बनता है, तो इसको हम क्या करेंगे, कीज, एस लगा देंगे, बट ऐसे ही बॉय में, गाय में और डोंकी में। ओके, डोंकीज बन जाएगा, बॉयज़, गाइज, इस तरीके से। अब बेटा नेक्स्ट क्या है, ends in consonant plus Y. अगर बेटा कोई वर्ड क्या है कॉन्सोनेंट से ऐड है, जैसे कि सिटी है बेटा, सिटी देखो क्या है, सिटी में क्या होता है, ये सिटी लिखा है, अब यहाँ पर सी I T, ये तो टी है, और ये क्या है बेटा, वाई। ओके, अब वाई है तो बेटा इसका मतलब क्या है, ये यहाँ पर ये कॉन्सोनेंट हो गया, ये वाई हो गया, तो इसमें क्या करते हैं हम, आई ई एस लगाते हैं। तो यहाँ पर वाई है और इससे पहले क्या है, कॉन्सोनेंट, तो ये सिटीज़ बन गया। यहाँ पर वाई है, इससे पहले कॉन्सोनेंट है, तो ये बेबीज़ बन गया। ऐसे ही स्टोरी का स्टोरीज, पार्टी का पार्टीज, कंट्री का कंट्रीज। ओके, याद करने पड़ेंगे आपको ये बेटा थोड़ा सा हिंट से। ओके, अब बेटा नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट में क्या है, इर्रेगुलर नाउन्स। ये इर्रेगुलर नाउन्स है, जैसे कि मैन हो गया, इस ये रेगुलर नाउन थी बेटा, ठीक है। ये मैन का क्या बन गया, मैन, इसमें ई लगा दिया, यहाँ पर ए था ना, यहाँ पे ई लगा हुआ है। चाइल्ड में बेटा चिल्ड्रन, चाइल्ड का मतलब होता है सिंगल, और दो की बात कर रहे हैं तो चिल्ड्रन बोलेंगे हम, टू चाइल्ड नहीं बोलेंगे या टू चाइल्ड्स नहीं बोलेंगे, टू चिल्ड्रन बोलेंगे। वन फुट टू फीट, ठीक है, डबल ई आ गया।
One tooth two teeth, double E आ गया इसमें भी, ठीक है। वन माउस टू माइस, ये आपको याद करने हैं बेटा, ठीक है। वन पर्सन टू पीपल, एक व्यक्ति की बात करें तो पर्सन बोलेंगे और एक से ज़्यादा की बात करेंगे तो हम पीपल बोलेंगे, ठीक है। Two people, three people, one people नहीं बोलेंगे, वन पर्सन टू पीपल, ठीक है। एक से ज़्यादा होते ही हम पीपल बोलेंगे, ओके। अब नेक्स्ट बेटा देखो यहाँ पर क्या है, <clears throat> वन मिनट, देखो बेटा यहाँ पर क्या है, ends in vowel plus O, अगर वोवल है पीछे और ओ है, जैसे कि जू, ये देखो क्या है बेटा, वोवल है और लास्ट में भी वोवल है, तो क्या बन गया, जूस, इसमें भी एस लगा देंगे। ऐसे रेडियो में देखो बेटा आई ओ दोनों वोवल है, तो दो वोवल है पीछे, तो इसका मतलब क्या आएगा, रेडियोज, एस लगा देना है। यहाँ पे भी दो वोवल है, ठीक है। आप ये समझो दो वोवल हैं तो क्या लगाओगे, एस। वीडियो मतलब ओ होना चाहिए पीछे और उससे पहले भी एक वोवल होना चाहिए, तो यहाँ पे वीडियोज़। कंगारू का बेटा कंगारूज, ठीक है। अब यहाँ पर ends in consonant plus O हो, तो देखो यहाँ पर कॉन्सोनेंट है, आर क्या है कॉन्सोनेंट है, एच क्या है कॉन्सोनेंट है, टी क्या है कॉन्सोनेंट है, ये भी टी कॉन्सोनेंट है, इसके बाद देखो ओ लगे हुए हैं, ठीक है, कॉन्सोनेंट के बाद, तो यहाँ पर ई लगाते हैं। यहाँ पर वोवल के बाद ओ लगाता है, यहाँ पर कॉन्सोनेंट के बाद ओ है, ठीक है। तो वोवल के बाद ओ होगा तो हम एस लगाएंगे, कॉन्सोनेंट के बाद ओ होगा तो हम ई एस लगाएंगे। तो देखो हीरोज़, इकोज, टोमेटोज, पोटैटोज, ठीक है। एक्सेप्शन भी है बेटा इसमें, मतलब कि जो ये रूल को फॉलो नहीं करते, जैसे कि पियानो है, पियानो में देखो कॉन्सोनेंट है और फिर ओ है, लेकिन यहाँ पर हम एस लगाते हैं। तो ये याद रखना है आपको, ज़्यादातर वो याद रखने बेटा जो कि क्या है, एक्सेप्शनल है, ठीक है। फोटोज़ में भी कॉन्सोनेंट है, ओ है, तो इसमें हम ई एस नहीं लगाते, खाली एस लगाते हैं, ठीक है। अब नो चेंज, जिसके अंदर कोई चेंज नहीं आता बेटा, देखो एक शिप टू शिप, ठीक है, मतलब वन शिप टू शिप, यानी कि एक भेड़ दो भेड़। हम ये तो नहीं कहते एक भेड़ दो भेड़े या भेड़ी, कुछ ऐसे नहीं करते ना भेड़ों, तो ये सिर्फ ऐसे ही रहता है। वन डियर एक हिरन दो हिरन, ऐसे तो नहीं करते। जैसे हमने यहाँ पर क्या बोला था बेटा, एक शहर और कई शहरें, ऐसे बोल देते हैं ना, लेकिन यहाँ नहीं बोलेंगे। यहाँ एक fish two fish, one series two series, ठीक है। तो इस तरीके से हो गया। अब नेक्स्ट क्या है बेटा, यहाँ पर बे थर्ड क्वेश्चन क्या है, based on the above let's revise, ठीक है। तो आपको इसी के तौर पर रिवाइज करना है, ठीक है। Most of the time add S to the make plural, अगर हमें किसी चीज़ को प्लूरल बनाना है तो हम उसमें क्या करेंगे, एस ऐड कर देंगे। जैसे कि प्लेट का प्लेट्स बना दिया, स्कूप्स का क्या बनेगा बेटा, स्कूप्स, ठीक है, यहाँ पर एस लगा दोगे। यहाँ पर if you hear the sound of, ठीक है, क्या किसकी साउंड सुनते हो, ऑफ की या फिर I Z की, एट द एंड, तो क्या करोगे, ई एस ऐड करोगे। जैसे, जैसे कि डिश, डिश के बाद क्या लगा दोगे, ई, ई एस, डिशेज। अब यहाँ पर if the word end in F, अगर एफ से ऐड हो, एंड हो रहा है या फिर ई एफ से एंड हो रहा है, ठीक है, तो क्या करोगे, इनको रिमूव करोगे, ठीक है, और क्या करोगे, एफ़ या ई एफ़ होगा एड वी ई एस लगाना है आपको, जैसे लूफ हो गया तो यहाँ पर एफ़ है बेटा तो क्या करोगे? वी एस लगा दोगे L O A V E S loaves बन जाएगा ये, ठीक है? एफ़ हटा दिया आपने। सिमिलर बेटा देखो if the words ends in a vowel plus Y अगर वोवल है बेटा देखो वोवल ये रहा और ये डे तो क्या करोगे? एस लगा दोगे डेज़ फिर if the word ends in a consonant plus Y ठीक है? अगर कॉन्सोनेंट तो हमने ऊपर पढ़ा था तो क्या लिखोगे? चेरीज वाई हटा दोगे और आई ई एस लगा दोगे, ठीक है? अब यहाँ पर irregular plural don't follow the normal pattern जो पैटर्न हम फॉलो कर रहे हैं एस आई एस का, ये फॉलो नहीं करते इरेगुलर नाउन्स जो थे, ठीक है? तो उसमें चाइल्ड था तो बेटा यहाँ क्या बनेगा? हमें क्या करना पड़ेगा चाइल्ड का? अगर दो की बात करने तो दो चिल्ड्रन, ठीक है? ये करना पड़ेगा फॉलो। अब इसके बाद क्या है बेटा? If word end in vowel O add S, ठीक है? अगर जो वोवल है बेटा ओ है लास्ट में तो हम क्या करेंगे? एस लगाते हैं, तो यहाँ पर क्या बन जाएगा? पीस टैचोज, ठीक है? ओ एस एस लगा देंगे। फिर if the word ends in a consonant plus O, अगर कॉन्सोनेंट प्लस ओ हो, यहाँ पे क्या था बेटा? आई क्या था? वोवल था, प्लस में ओ था, तो हमने अभी ऊपर बात की थी इसी चीज़ की। यहाँ पर क्या है? कॉन्सोनेंट प्लस वोवल होगा तो क्या करेंगे बेटा? जीरोज ई एस लगा देंगे, ठीक है? ओ के बाद ई एस आ जाएगा, वहाँ पे एस आया था बस। यहाँ पे नो चेंज, आइस का बेटा आइस ही रहेगा, ठीक है? तो इस तरीके से आपको ये कंप्लीट करनी है। फिर भी कोई डाउट रहता है तो आप इसको दोबारा से समझो बेटा और लर्न करो, आपको जरूर याद हो जाएंगे। इस वीडियो में बेटा इतने, अपना नेक्स्ट टॉपिक हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तब तक के लिए ऐसे हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। Thank you.